नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। जिस तरीके से लोकसभा चुनावों के मद्देनजर Arvind Kejriwal जेल से रिहा हुए हैं, तब से वो लगातार बयानबाजी कर रहे हैं। ऐसे में इस मामले को लेकर के ED अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुकी है और अब सुप्रीम कोर्ट की अहम टिप्पणी सामने आई है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर से ये कहा है कि हमने Arvind Kejriwal को किसी भी तरीके की विशेष छूट नहीं दी है। आपको बता दें कि लगातार Arvind Kejriwal अपने चुनावी रैली और रोड शो में ये कह रहे हैं कि अगर आप मुझे वोट देते हैं, यानी कि मेरी पार्टी को वोट देते हैं, तो मुझे जेल जाने नहीं पड़ेंगे। यानी कि सीधे तौर पर यहां पर वो वोटर्स से अपील कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अगर वोटर्स उन्हें वोट देते हैं तो वो जेल नहीं जाएंगे। आपको बता दें, हालांकि Arvind Kejriwal इस वक्त जमानत पर रहा है, लेकिन दो जून को उन्हें सरेंडर करने के लिए कहा है। दरअसल Delhi शराब नीति मामले में ED की गिरफ्तारी के विरोध में CM Kejriwal की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को सुनवाई की है। कोर्ट ने Kejriwal को जमानत देने पर कहा कि उन्हें कोई विशेष छूट नहीं दी गई है। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने यह कहा है कि हमने अपने फैसले में कहा था कि हमें यह न्याय संगत लगा था। हालांकि कोर्ट ने यह भी कहा है कि इस फैसले को आलोचनात्मक समीक्षा का हम स्वागत करते हैं। बता दें कि ED की ओर से solicitor general Tushar Mehta court में पेश हुए। उन्होंने कहा कि Kejriwal जमानत पर बाहर जाने के बाद चुनावी भाषणों में ये कह रहे हैं कि अगर लोगों ने आपको वोट दिया तो मुझे दो जून को जेल नहीं जाना पड़ेगा, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये उनका पूर्वानुमान है, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। Kejriwal के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि एक केंद्रीय मंत्री ने भी बयान दिया है, हालांकि उनका नाम सुनवाई के दौरान नहीं लिया गया। आपको बता दें कि ED ने सुप्रीम कोर्ट को यह बताया है कि वो शराब घोटाला मामले में aam aadmi party को भी आरोपी बनाएगी। पार्टी के खिलाफ जल्द ही शिकायत दर्ज की जाएगी। जांच एजेंसी ने कहा है कि उनके पास इस बात के पर्याप्त सबूत हैं कि aam aadmi party की ओर से शराब घोटाले का पैसा गोवा विधानसभा चुनाव में खर्च किए गए हैं। जांच एजेंसी ने दो दिन पहले मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान Delhi हाई कोर्ट के सामने भी ऐसा ही बयान दिया था। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दस मई को Kejriwal को अंतरिम जमानत दी थी। लोकसभा चुनाव में प्रचार के लिए Kejriwal को एक जून तक राहत मिली है। उन्हें दो जून को हर हाल में सरेंडर करने को कहा गया है। आपको बता दें कि जमानत मिलने के बाद Arvind Kejriwal दस मई को उनतालीस दिन के बाद तिहाड़ जेल से बाहर आए थे। ED ने शराब घोटाला मामले में Kejriwal को इक्कीस मार्च को अरेस्ट किया था। ED ने बाईस मार्च को उन्हें राउस एवेन्यू कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने उन्हें अट्ठाईस मार्च तक ED रिमांड पर भेजा, जो बाद में एक अप्रैल तक बढ़ाई गई। एक अप्रैल को ही उन्हें तिहाड़ जेल भेज दिया गया और उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ते बढ़ते सात मई तक की हो गई। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देते हुए ये कहा कि वे जेल से बाहर जाकर शराब घोटाला मामले से जुड़ी बयानबाजी नहीं करेंगे, अपना पासपोर्ट सरेंडर करेंगे, साथ ही Delhi से बाहर जाने पर जांच एजेंसी को बताएंगे और अपनी लाइव लोकेशन भी शेयर करेंगे। बता दें कि ED ने अंतरिम जमानत पर सुनवाई से एक दिन पहले 9 मई को सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर कर केजरीवाल की जमानत का विरोध किया था। ED ने कहा कि चुनाव प्रचार न मौलिक अधिकार है और ना ही संवैधानिक या कानूनी। केजरीवाल को जमानत मिलने की स्थिति में बेईमान नेताओं को चुनाव की आड़ में बचने का मौका मिल जाएगा। ED ने यह भी कहा कि कई ऐसे लोग जेल में हैं जो इस आधार पर जमानत मांगेंगे। जांच एजेंसी ने असम जेल में बंद खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिंह का भी जिक्र किया। एजेंसी ने कहा कि अमृतपाल ने भी हमसे संपर्क किया है कि इस पर कोर्ट ने कहा कि वो केस अलग है, उसे इससे ना जोड़ा जाए। आपको बता दें, सीधे तौर पर ED ने यहां पर दलील पेश की कि जिस तरीके से arvind kejriwal अपना जमानत का आधार ये बना रहे हैं कि चुनावों का टाइम है और उन्हें प्रचार करने के लिए समय चाहिए, इसके लिए जमानत जरूरी है, तो ऐसे में जिन नेताओं पर आरोप लगे हैं या फिर जो जेल में बंद है वो कल को ठीक इसी बात को लेकर के जमानत की याचिका दायर कर सकते हैं, एसआईटी का कहना। लेकिन साफ तौर से अगर हम सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी की बात करें तो उन्होंने ये टिप्पणी करते हुए कहा है कि arvind kejriwal को किसी भी तरीके की विशेष छूट नहीं दी गई है। आपको बता दें कि जब से arvind kejriwal जेल से रिहा हुए हैं तब से वो लगातार रोड शो कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं और हर बयानबाजी में ये जरूर कह रहे हैं कि यदि जनता आपको वोट देती है, उन्हें वोट देती है, तो उन्हें 2 जून को जेल नहीं जाना पड़ेगा। यानी कि जो पूरा का पूरा शराब घोटाला मामले में जो प्रोसेस चल रहा है, जांच चल रहा है, उसे ही यहां पर arvind kejriwal झुठलाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि शराब घोटाला मामले में सिर्फ arvind kejriwal ही गिरफ्तार नहीं हुए, बल्कि इससे पहले देखने को मिला था कि कैसे मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया जाता है, Sanjay Singh को भी गिरफ्तार किया जाता है और arvind kejriwal के बेहद करीबी रहे विजय नायर को भी गिरफ्तार किया गया। हालांकि arvind kejriwal और Sanjay Singh इस वक्त जमानत पर बाहर हैं, लेकिन बात अगर हम मनीष सिसोदिया की करें तो अभी भी मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं मिली है। arvind kejriwal की बात करें तो arvind kejriwal जब जेल गए तो उन्होंने अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा भी नहीं दिया, जिसको भी लेकर के कई तरीके के सवाल उठे थे। और बाकायदा ये देखने को मिलता है कि arvind kejriwal के जेल जाने के फौरन बाद उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल न सिर्फ CM की कुर्सी पर बैठ करके जनता को संबोधित करती हैं, बल्कि बाकायदा रैलियों में भी वो चुनाव प्रचार करती हुई नजर आती हैं। और Delhi हो या फिर पंजाब का चुनाव हो, उन्हें स्टार कैंपेनर के तौर पर लॉन्च किया गया है। यहां पर कई सारे लोग सवाल ये भी उठा रहे हैं कि आखिर सुनीता Kejriwal को किस हक और किस पद के तहत स्टार कैंपेनर बनाया गया है? क्या वो aam aadmi party में नेता हैं, सांसद हैं या फिर क्या है जिसकी वजह से उन्हें इस तरीके से स्टार कैंपेनर बनाया गया? क्या aam aadmi party में नेताओं की कमी हो गई थी? क्या वहां पर दिग्गज और वरिष्ठ नेता नहीं थे जिसकी वजह से सुनीता Kejriwal को यह जिम्मेदारी सौंपी गई है? तो वहीं कई लोगों का सवाल तो मनीष सिसोदिया को भी जोड़ करके देखा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि अगर Arvind Kejriwal जेल जाने के बाद इस्तीफा नहीं देते अपने पद से और उन्हें जमानत मिल जाती है इस आधार पर कि उन्हें चुनाव के लिए प्रचार करना पड़ता है, तो आखिर मनीष सिसोदिया के साथ ऐसा क्यों नहीं किया गया? क्यों मनीष सिसोदिया जब जेल जाते हैं तो उनसे इस्तीफा ले लिया जाता है और उनके जमानत को लेकर के ये आधार नहीं बनाया जाता कि उन्हें भी प्रचार की जरूरत है, उन्हें भी जमानत दिया जाना चाहिए। तो ऐसे में कई तरीके के सवाल लगातार aam aadmi party पर उठ रहे हैं। शराब घोटाला मामला जो है अपने आप में इसको लेकर के ED कई सारे दस्तावेज और सबूत कोर्ट के सामने पेश कर चुकी है। फिर चाहे वो पैसों का लेन देन हो, कैसे पैसों को चुनाव में खर्च किया गया है, गोवा इलेक्शन में उन पैसों को हवाला के जरिए भेजा गया, ये तमाम चीजें ऑलरेडी ED जो है वो कोर्ट के सामने पेश कर चुकी है। लेकिन इसके बावजूद अभी भी aam aadmi party के कई नेता ये कहते हैं कि ED और केंद्रीय जांच एजेंसियों ने हमारे घरों पर छापा मारा, दफ्तरों में छापा मारा, लेकिन एक पैसे, एक चवन्नी पैसे की बरामदगी भी उनको नहीं हुई है, जांच एजेंसियों को नहीं हुई है। लेकिन यहां पर जांच एजेंसी का ये कहना है कि जितना भी प्रॉफिट aam aadmi party ने शराब घोटाला मामले में कमाया है वो तमाम पैसे उन्होंने गोवा के इलेक्शन में खर्च किए हैं। और बाकायदा ये डील जो है वो सिर्फ Delhi नहीं बल्कि साउथ ग्रुप से भी हुई थी और बाकायदा के कविता को भी इस मामले में अरेस्ट किया गया है, उनके जो सीए है उन्हें भी अरेस्ट किया गया। इसी के साथ ही जो साउथ के बिजनेसमैन है अभिषेक बोनपल्ली, उन्हें भी अरेस्ट किया गया है। यहां पर जब शराब घोटाला मामले को लेकर के सीबीआई ने एफआईआर लिखा था तो पंद्रह लोगों को आरोपी बनाया, जिसमें से कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया है और बाकायदा ये मामला चल रहा है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।